तो मूवी के स्टार्टिंग में हम एक आदमी ग्वैन को देखते हैं जो कि किंग आर्थर का भांजा होता है, जो उस जमाने के किंग थे। अब यहाँ पर इस आदमी के सर पर एक क्राउन रखा जाता है, जिसके बाद इसका सर जलने लगता है और देखते ही देखते इसका सर पूरी तरह से जल जाता है। अब नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि ग्वैन एक जगह पर सोया होता है तो उसे एक लड़की जिसका नाम एसल होता है आकर उठाती है। वो उसके मुंह पर पानी गिराती है और जैसे ही गवैन उठकर बाहर जाने लगता है तो वो यहाँ गिर जाता है और फिर उसके बाद उठकर अपने किले की तरफ जाने लगता है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि एसल गवैन को पसंद करती है, लेकिन वो एक ऑर्डिनरी लड़की है, जबकि ग्वैन एक रॉयल फैमिली से बिलोंग करता है, लेकिन उन दोनों को इस बात से फर्क नहीं पड़ता। अब गवैन अपने किले में चला जाता है, जहाँ पर उसकी मदर आकर उसे किसी मीटिंग के बारे में बताती है। अब गवैन सीधा किंग के पास जाता है तो किंग उससे कहता है कि तुम मेरे साथ बैठो। अब किंग गवैन से कहता है क्योंकि तुम बड़े हो चुके हो, तुम पर रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी आ चुकी हैं, तो मैं तुम्हें ये बताना चाहता हूँ कि हो सकता है फ्यूचर में मैं तुम्हें किंग बना दूं, क्योंकि किंग को गवैन से बहुत प्यार होता है और वो चाहते थे कि इसमें इतनी एबिलिटीज हों कि ये किंग बन सके। लेकिन गवैन खुद भी जानता था कि उसकी क्या हरकतें हैं। वो हर टाइम नशे में रहता था और उसका मुल्क का भी ज्यादा ध्यान नहीं होता था। वो ज्यादा से ज्यादा टाइम एसल के साथ ही स्पेंड किया करता था। तो सब कुछ ये किंग आर्थर को भी बता देता है। अब यहाँ पर क्वीन बोल पड़ती हैं और गवैन से कहती हैं कि अभी तक जितने भी सोल्जर्स थे या इस रॉयल फैमिली के मेंबर्स थे, उनका अपना अपना पास्ट था और आगे जाकर वो सक्सेसफुल हुए। यानी उनका कहने का ये मतलब था कि अगर हम चाहें कि इसी वक्त अपनी बुराइयों को छोड़कर अच्छे मुकाम पर आ सकें, यानी अपने गोल्स को पा सकें, तो ऐसा होना पॉसिबल है, बस हमें इसके लिए मेहनत करनी होगी। अब दूसरी तरफ हम गवैन की मदर को देखते हैं जो कि बहुत ही मिस्टीरियस जगह पर जाती है। वहां पर ब्लैक मैजिक हो रहा होता है। वो एक पेपर पर कोई अजीब सी चीज लिखती है और उसके बाद पेपर को हवा में छोड़ देती है। पेपर को आग लग जाती है। दूसरी तरफ हम किंग आर्थर को देखते हैं जो कि अपने लोगों से बात कर रहे होते हैं। वो उन्हें क्रिसमस का इवेंट विश कर रहे होते हैं और कहते हैं कि मैं जानता हूँ ये सब आप ही की मेहनत है जो आज हम एक पीसफुल नेशन है, और वो सब इसको लेके काफी खुश होते हैं। अब वहां पर सेलिब्रेशन शुरू होने ही वाली होती है कि अचानक से एक दरवाजा खुलता है और उसमें से कोई आता है। उसका नाम था the green knight. उसे देख के वहां के सब गार्ड्स और सब लोग एक्टिव हो जाते हैं और उसे मारने के लिए तैयार हो जाते हैं। लेकिन किंग Green Knight से कहता है इधर आओ और मेरी बात सुनो। Green Knight उसके पास आता है और उसे एक लेटर देता है और ये वही लेटर होता है जो कि गवैन की मदर ने जलाया था। क्वीन इस लेटर को पकड़ लेती है और पढ़ने लगती है। अब उस लेटर में ये लिखा होता है कि यहाँ का कोई सोल्जर Green Knight का सर काटेगा और ये एक किस्म की गेम होगी जिसके बाद Green Knight उसी सोल्जर का सर काटेगा। इसके बाद वो किंग आर्थर से कहता है कि यही एक तरीका है कि मैं तुम्हारे इस रॉयल किंगडम को छोड़ सकता हूँ, अगर तुम इस गेम में पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो मुझे बता दो। तो किंग आर्थर कहता है कि मुझ में तो इतनी पावर नहीं है, मैं अपने सोल्जर से पूछता हूँ। अब किंग अपने सोल्जर से पूछने लगता है तुम में से ऐसा कौन है जो ऐसा कर पाएगा? कोई भी नहीं बोल पाता। तभी गवैन बोलता है कि मैं जाऊंगा, मैं ऐसा करूंगा। इसके बाद गवैन उन लोगों से स्वॉर्ड मांगता है तो किंग आर्थर उसे स्वॉर्ड देते हैं, जिसको लेकर सीधा वो Green knight के पास जाता है। अब Green knight गवैन के आगे झुक जाता है और उससे कहता है कि लो मेरा सर काट दो। गवैन फौरन से उसका सर काट देता है, लेकिन इसके बाद Green knight अपना ही सर उठाते हुए कहता है, याद है ना मैंने कहा था कि एक साल बाद हम दोबारा मिलेंगे और उसके बाद मैं तुम्हारा सर काटूंगा। और उसके बाद Green knight अपने घोड़े पर वहां से चला जाता है। Green knight अपनी कुल्हाड़ी यानी एक्स वहीं पर छोड़ गया था। अब उसके जाने के बाद सब सोल्जर्स और किंग गवैन से काफी इम्प्रेस होते हैं और उसके लिए क्लैप करते हैं कि उसने इतनी बहादुरी का काम किया और वो जानता भी है कि Green knight वापस आएगा उससे लड़ने के लिए, लेकिन वो फिर भी नहीं घबराया। किंग उससे अपनी स्वॉर्ड वापस लेते हैं और जो एक्स Green knight छोड़ गया था उसे संभाल लिया जाता है। इसके बाद से सब लोग गवैन की बहुत तारीफ करने लगते हैं, वो लोगों में फेमस हो जाता है और छोटे बच्चों का आइडियल बन जाता है। लेकिन ये चीज ज्यादा देर तक नहीं रहती। गवैन फिर से बुरी आदतों में पड़ जाता है, वो ड्रिंकिंग भी शुरू कर देता है और उसकी कंपनी भी पहले जैसी हो जाती है। लेकिन यहाँ के लोग अभी भी उसे अप्रिशिएट किया करते थे क्योंकि उन सब में से यही एक था जो कि रॉयल फैमिली से बिलोंग करता था और इसने इतना बड़ा कारनामा जो किया था, यानी Green knight का सर काटा था। तभी यहाँ पर एक आदमी आता है और गवैन से कहता है, तुम यहाँ बैठे हो, क्या तुम जानते हो कि तुम्हारी माँ कितनी बुरी औरत है, वो ब्लैक मैजिक करती है। गवैन से बर्दाश्त नहीं होता और वो उस आदमी का सर पीछे करके उसे नीचे गिराकर उसे खूब मारता है। फिर उसके बाद घर आ जाता है। उसे देखकर उसकी मदर वहां से चली जाती है। अब किंग आर्थर गवैन से बातें करने लगते हैं जो कि बहुत जरूरी थी क्योंकि वो टाइम आ चुका था जब गवैन की अब Green knight से दूसरी लड़ाई होने वाली थी। जब Green knight ने प्रॉमिस किया था कि वो अब इसकी गर्दन काटेगा और इसके लिए इसे ग्रीन चैपल जाना था, जिसके बारे में किंग आर्थर इसे समझाने लगता है। लेकिन यहाँ पर गवैन डर जाता है क्योंकि उसे अपनी जान की फिक्र हो रही थी। तो किंग आर्थर उसे समझाते हैं कि मेरे बेटे, हमेशा ये बात याद रखना, तुम्हें तब तक कोई नहीं मार सकता जब तक तुम्हारा वक्त ना आ चुका हो। अगर तुम जिंदा रहोगे तो तब तक रहोगे जब तक तुम्हारी जिंदगी लिखी हुई है। फिर साथ ही उसका मुंह साफ करते हैं और उसे गुड लक विश करते हैं। दूसरी तरफ सिटी में भी पपेट शो में भी यही दिखाया जा रहा होता है कि Green knight गवैन की गर्दन काट देगा, जिससे गवैन डरा होता है। यहाँ पर हम गवैन की मदर को देखते हैं जो कि दोबारा से काला जादू करने किसी जगह पर जाती हैं। उनके साथ कुछ और भी औरतें होती हैं और वे कपड़े पर कोई स्पेल पढ़ती हैं और उसे प्रिजर्व कर देती हैं। अब उधर हम गवैन को देखते हैं जो कि एसल से मिलता है। वो उसे कहती है कि तुम वापस आओगे तो तुम किंग बन जाओगे और मैं तुम्हारी क्वीन। लेकिन गवैन आगे से कुछ भी नहीं बोलता क्योंकि उसे डर लग रहा था कि कहीं वो मारा ना जाए। और जब वो अपनी मदर से जाकर मिलता है तो उसकी मदर उसे वही कपड़ा देती है जिस पे उन्होंने मैजिक किया था।
और अपने बेटे गवैन से कहती हैं कि जब तक तुम इसे अपने पास रखोगे तुम्हें कुछ भी नहीं होगा। उसके बाद गवैन अपने घोड़े पर बैठकर वहां पर जाने के लिए निकल पड़ता है। कुछ बच्चे उसका पहले तो पीछा करते हैं, लेकिन उसके बाद गवैन अकेला हो जाता है। इन रास्ते में उसे काफी अजीब अजीब चीजें दिख रही होती हैं जो उसे बार बार डरा रही होती हैं, जैसे एक कफिन केज होता है जिसमें किसी का स्केलेटन होता है और कुछ आगे जाके ही किसी वॉर की वजह से काफी सारी डेड बॉडीज होती हैं। वहीं पर गवैन को एक बच्चा मिलता है जो गवैन को बताता है कि उसकी सारी फैमिली मारी गई, लेकिन गवैन उससे कहता है क्या तुम मुझे ग्रीन चैपल तक का रास्ता बता सकते हो? तो वो बच्चा उसे रास्ता समझा देता है और गवैन उसे कॉइन देता है। वो एक सुनसान जंगल होता है, लेकिन जब गवैन थोड़ा आगे जाता है तो उसे एक लड़की दिखती है जो कि अपना डैगर यानी खंजर निकाल लेती है और इसी के साथ साथ काफी सारे लोग गवैन को घेर लेते हैं और वो बच्चा भी आ जाता है जो कि गवैन से वो कपड़ा भी ले लेता है और वो सब लोग मिलकर गवैन की चीजें तोड़ देते हैं, उसकी शील्ड भी डैमेज कर देते हैं, उसकी तलवार भी ले लेते हैं और एक्स भी, जो कि असल में Green Knight की थी और इसी से गवैन ने उससे लड़ना था। तो वो बच्चा कहता है मुझे तो एक्स काफी पसंद आई है और ये सारी चीजें लेकर और गवैन के हाथ बांधकर ये लोग यहाँ से चले जाते हैं। गवैन बेहोश होता है, लेकिन उसे ऐसा लगता है जैसे वो मर चुका है, पर ये उसका ड्रीम था। अब जब उसे होश आता है तो वो क्रॉल करते हुए यानी रेंगते हुए अपनी तलवार के पास पहुंचता है और अपने हाथों को फ्री करवाता है, तलवार की यूज करते हुए हाथों की रस्सी काट कर। अब इस जंगल से ये भागने लगता है। यहाँ पर रात हो जाती है और जंगल काफी खौफनाक लग रहा होता है। इसे एक पौंड दिखता है जिससे ये पानी पीता है और उसके पास ही घर होता है जिसके अंदर ये चला जाता है। वो घर काफी पुराना होता है। गवैन ऊपर जाता है तो वहाँ पर बेड देखकर सो जाता है क्योंकि वो काफी थका हुआ था। जब उसकी आंख खुलती है तो उसके सामने एक लड़की होती है जिसने व्हाइट कलर के कपड़े पहने होते हैं। गवैन उससे कहता है कि तुम कौन हो? तो वो लड़की बताती है कि ये मेरा ही घर है, तुम कौन हो? तो गवैन उसे कहता है घबराओ नहीं, मैं सिर्फ एक पैसेंजर हूँ, मैं बहुत ज्यादा थक चुका था तो सिर्फ सोने आया था। गवैन उसे पूछता है कि क्या तुम मुझे समझा सकती हो कि ग्रीन चैपल किस तरफ है, मैं रास्ता भी खो चुका हूँ। तो वो लड़की उसके पास आती है और जिस तरह से वो आ रही होती है यानी चल रही होती है तो गवैन को तो पता चल जाता है कि ये सोल है। वो उसे नीचे तालाब के पास लेकर जाती है और अपने पास्ट की स्टोरी बताने लगती है। वो बताती है कि एक बादशाह हुआ करता था, उसने मेरा सर काट दिया, मुझे कत्ल कर दिया और उसके बाद मेरा सर इसी तालाब में फेंक दिया। तुम्हें मेरे लिए मेरा सर इस तालाब से बाहर लाना होगा। गवैन काफी डरपोक था तो वो डर रहा होता है और उसे ये भी पता था कि सोल है और अगर मैंने इसकी बात ना मानी तो मैं खतरे में पड़ सकता हूँ। तो वो मान तो जाता है, लेकिन इस सोल से पूछता है कि इसके बदले में तुम मुझे क्या रिवॉर्ड दोगी? तो वो सोल इमोशनल होकर इस पर चिल्लाने लगती है। तो गवैन को ऐसे ही जाना पड़ता है। अब गवैन पानी के अंदर जाता है और बहुत डीप उसे स्कल मिलता है। वो उस स्कल को उठाता है और पानी से जब बाहर आकर देखता है तो वो सोल उसे कहीं भी नजर नहीं आती, बल्कि वहां पर एक फॉक्स बैठी होती है। गवैन उसी घर के अंदर आ जाता है, लेकिन वो सोल उसे घर के अंदर भी नहीं देखती। गवैन जब ऊपर रूम में जाकर देखता है तो वहां बेड पर उसी सोल का स्केलेटन पड़ा होता है।
ग्वैन के हाथ में उसका सर होता है जिस पर अब स्किन आ चुकी थी और वो बोलने लगती है कि Green knight उसका जानने वाला है और साथ ही स्कल बन जाती है। लेकिन ग्वैन वो स्कल उठाकर उस स्केलेटन के साथ बेड पर ही रख देता है और इतनी ही देर में सुबह हो जाती है। गवैन को अपनी एक्स वहीं पर पड़ी हुई दिखाई देती है तो वो उसे उठाकर अपने अगले सफर के लिए निकल पड़ता है। अब यहीं पर वो चलता रहता है, चलता रहता है, लेकिन उसका रास्ता खत्म नहीं हो रहा होता। तभी उसे कार मिलती है जिसमें वो जाकर बैठता ही है तो उस कार के दरवाजे पर यानी उसकी ओपनिंग पर उसे वही फोक्स दिखाई देती है, यानी लोमड़ी दिखाई देती है। गवैन को समझ नहीं आ रहा होता कि थ्रू आउट द जर्नी ये इसका पीछा क्यों कर रही है। फिर यहाँ पर गवैन सो जाता है और वो फॉक्स भी उसी के साथ सो जाती है। सुबह होने पर गवैन देखता है कि वो फॉक्स अभी भी उसके साथ है तो वो डिसाइड करता है कि अगला सफर इसी के साथ किया जाए, लेकिन रास्ता आज भी बहुत लंबा होता है जिससे वो थक कर गिर जाता है। और जब उसे होश आता है तो वो किसी ऐसी जगह पर होता है जहाँ पर कुछ मशरूम्स थे जिन्हें खाकर वो थोड़ा सा पेट भर लेता है। साथ ही साथ वो मशरूम्स फोक्स को भी खिलाता है, लेकिन ये मशरूम्स पॉइजनस थे, जहरीले थे, जिनकी वजह से गवैन को वॉमिटिंग होने लगती है और कुछ अजीब अजीब विजन्स आने लगते हैं जिसमें उसे Green knight नजर आता है। तो गवैन यहाँ पर सो जाता है। अगली सुबह फॉक्स और गवैन फिर से अपने सफर के लिए निकल पड़ते हैं। चलते चलते पहाड़ के दूसरी तरफ गवैन को बहुत बड़े बड़े क्रीचर्स नजर आते हैं। वो फॉक्स के साथ उस पहाड़ के ऊपर जाता है और उनसे बात करने की कोशिश करता है, लेकिन उनको उसकी जुबान समझ नहीं आ रही होती। तो अब गवैन अपने फॉक्स के साथ ही आगे बढ़ने लगता है। यहाँ पर फिर से रात हो जाती है। गवैन बहुत ज्यादा थक चुका था। तभी इसे सामने एक पुराना सा कैसल दिखाई देता है। वहाँ पर कोई राजा रहा करता था, लेकिन गवैन वहां पर जाते ही बेहोश हो जाता है क्योंकि वो इतने दिन से सफर में था, उसने ठीक से खाना भी नहीं खाया था और काफी वीक हो चुका था। नेक्स्ट ही सीन में जब गवैन को होश आता है तो वो देखता है कि वो बिल्कुल ठीक ठाक है और उसके पास वही जेनरस राजा बैठा हुआ है। वो उसे कहता है कि घबराओ नहीं, तुम यहाँ सेफ हो और जहाँ पर तुम्हें जाना है वहाँ पहुँचने के लिए तुम्हें सिर्फ और सिर्फ एक और दिन चाहिए। वो राजा गवैन से कहता है, हम जानते हैं तुमने Green knight को किस तरह से हराया है। तभी किंग ग्वैन को अपनी क्वीन से भी मिलवाता है जिसकी शक्ल बिल्कुल एसल से मिल रही होती है। वो सब मिलकर खाना खाते हैं तो क्वीन ग्वैन से कहती, तुम कुछ दिन यहाँ पर क्यों नहीं रुक जाते हो? गवैन को और क्या चाहिए था, वो मान जाता है। गवैन वहाँ पर कुछ पेंटिंग्स देखने लगता है और कुछ बुक्स भी, और उन पेंटिंग्स में ये साफ दिखाई दे रहा होता है कि एक फॉक्स के पीछे कोई आदमी घोड़े पर पीछा कर रहा है। तभी वहां पर क्वीन आती है। वो ग्वैन को महल का विजिट करवाती है और उसे डिफरेंट चीजें दिखाती है जो ग्वैन को बहुत अच्छी लगती हैं। फिर हम देखते हैं कि राजा यानी किंग ग्वैन के लिए एक हिरन का शिकार करते हैं। वो फिर से खाना खाते हैं और रात को साथ बैठ के बातें करने लगते हैं जिसमें वो Green knight की भी बात करते हैं। तो राजा ग्वैन से पूछता है कि तुम Green knight को क्यों ढूंढ रहे हो और उससे मिलना क्यों चाहते हो? तो ग्वैन उसे सब कुछ बताना चाहता है कि मेरी उससे लड़ाई है और मैं खुद को बहुत अच्छा सोल्जर प्रूव करना चाहता हूँ।
तो राजा कहता है, अच्छा तो ये बात है, तो मैं भी उससे मिलना चाहूंगा। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि ग्वैन के रूम में रानी आती है और उसे वही कपड़ा देती है और सेम वर्ड्स बोलती है कि ये तुम्हारी प्रोटेक्शन करेगा। लेकिन साथ ही वो ग्वैन से कहती है, तुम एक अच्छे सोल्जर नहीं हो। ग्वैन को यहाँ पर कुछ गलत लगता है तो वो अपना कपड़ा लेकर और साथ ही साथ अपनी एक्स उठाकर उस महल से निकल जाता है। अब ग्वैन भाग कर जंगल की तरफ आता है। तभी पीछे से किंग भी आ जाता है। उसके पास एक सैक होता है और वो ग्वैन से कहता है कि तुम्हारी एक चीज मेरे पास है। जब वो सैक को खोलता है तो उसमें वही फॉक्स होता है। ग्वैन बहुत खुश होता है और अब अगला सफर अपने फॉक्स के साथ ही तय करता है। आगे जाते ही उनको एक नदी दिखती है जिसमें एक बोट होती है, लेकिन यहाँ पर गवैन के साथ जो फॉक्स होता है वो बात करने लगता है और गवैन को वार्न करता है कि अगर आप इसमें गए और Green Knight से जाकर मिले तो बच नहीं पाएंगे, Green Knight आपको मार देगा, तो बेहतर है यहाँ से वापस चले जाएं। तो ग्वैन कहता है कि जब तक मेरे पास वो कपड़ा है जो मेरी माँ ने मुझे दिया है, मुझे कुछ भी नहीं हो सकता और तुम जाओ यहाँ से, तुम मुझे डिस्ट्रैक्ट कर रहे हो। अब फोक्स यहाँ से चला जाता है और ग्वैन उसी बोट को पकड़ता है और नदी में से होते हुए आगे बढ़ने लगता है। रास्ते में जाते हुए उसे एक साइन दिखाई देता है जिसे देखते ही वो बोट से उतरता है और एक केव के अंदर जाने लगता है जो कि ग्रीन चैपल होती है, वही जगह जहां पर गवैन को जाना था और ये Green Knight का रेजिडेंस था। वहाँ Green Knight सो रहा होता है। ग्वैन बहुत ब्रेवरी से आगे बढ़ता है और उसकी एक्स उसके पास रख देता है, लेकिन Green Knight में कोई मूवमेंट नहीं हो रही होती, तो ग्वैन वहीं पर बैठा रहता है यहाँ तक कि रात हो जाती है। रात ग्वैन इसी तरह बैठे बैठे गुजार देता है, लेकिन Green Knight उठ ही नहीं रहा होता। अब जैसे ही अगली सुबह होती है तो Green Knight जाग जाता है और गवैन से कहता है कि तुम आ गए, आज भी क्रिसमस का दिन है, यानी पूरा एक साल हो गया है हमें मिले हुए और आज वो दिन है जब मैं अपना बदला ले सकूंगा। साथ ही Green Knight अपनी एक्स उठा लेता है और गवैन की तरफ बढ़ते हुए कहता है, तो तुम आ ही गए यहाँ पर और तुम्हें पता है ना कि अब क्या होने वाला है। तो ग्वैन बहुत बहादुरी से कहता है, जी मैं जानता हूँ। तो Green Knight कहता है, तो झुक जाओ फिर। ग्वैन झुक जाता है और Green Knight बिना कोई रहम किए अपनी एक्स उठाता है और उससे ग्वैन का गला काटने वाला होता है कि तभी वहां से ग्वैन फौरन से भाग जाता है। वो बाहर जंगल में आ जाता है। लकीली ग्वैन का घोड़ा भी वहीं पर होता है। ग्वैन उस पर बैठकर अब आगे निकलने लगता है। वो जितना जल्दी हो सकता था यहाँ से निकलना चाहता था क्योंकि ये प्रिडिक्शन सच हो जाती कि Green Knight इसका गला काट देगा और ये बच नहीं सकेगा। तो ग्वैन की अब यही कोशिश थी कि वो सीधा अपने कैसल जाकर उतरे, क्योंकि अब उसने Green Knight की एक्स उसे दे दी थी तो अब उसे कोई टेंशन नहीं थी ये प्रिडिक्शन पूरी होती है या नहीं, यानी उसके बच जाने के चांसेस थे क्योंकि Green Knight की एक्स अब उसके पास जो नहीं थी। उसका सफर शुरू होता है और ये सफर पिछले सारे सफर से बहुत ज्यादा मुश्किल और टायरिंग होता है क्योंकि उसे डर भी होता है कि कहीं Green Knight उसका पीछा न कर रहा हो, लेकिन ऐसा नहीं होता। रास्ते में कई हर्डल्स, कई प्रॉब्लम्स आती हैं, लेकिन उनको फेस करते हुए ग्वैन ब्रेवरी से अपने कैसल तक पहुंच ही जाता है। लेकिन इसका ये नुकसान होता है कि कैसल पहुंचते ही वो इतना वीक हो चुका होता है कि उससे ठीक से चला भी नहीं जा रहा होता। कैसल पहुंचते ही ग्वैन की मदर उसका ट्रीटमेंट करती है।
और फिर हमें दिखाया जाता है कि ग्वैन की बॉडी के साथ अभी भी वही कपड़ा बंधा हुआ है जो ग्वैन की मदर ने उसे बांधा था। यानी ये बात ठीक हुई, इसी वजह से ग्वैन की जान बच गई। यहाँ पर हम देखते हैं कि ग्वैन बहुत खुश होता है और वो एसल से भी मिलता है। अब इस मूवी के एंडिंग सीन में हम देखते हैं कि किंग आर्थर की तबीयत बहुत ज्यादा खराब होती है। वो ग्वैन को अपने पास बुलाते हैं और कहते हैं, मेरा वक्त आ चुका है, तुमने अपनी जिंदगी में बहुत बड़े बड़े काम किए हैं और जैसे कि क्वीन ने भी कहा था कि बहुत से लोगों ने अपने पास्ट को चेंज करके सक्सेस को पाया है और ग्वैन अब उनमें से एक था। किंग आर्थर उसे अपनी स्वॉर्ड देते हुए कहते हैं कि अब से तुम यहाँ के राजा हो, मैं अपनी जगह तुम्हें देता हूँ। और अब यहाँ पर ग्वैन को फाइनली क्राउन पहनाया जाता है। अब ग्वैन और एसल की भी शादी हो जाती है और उनका एक प्यारा सा बेबी होता है। लेकिन न जाने ग्वैन को क्या होता है, वो उस बच्चे को एसल से पकड़ कर दूर निकल जाता है, सब कुछ छोड़ के। एसल काफी दुखी हो जाती है और उसे समझ नहीं आता कि ग्वैन ने ऐसा क्यों किया। और अगले ही सीन में हम उसी सोल को देखते हैं, वही वाइट कपड़ों वाली लड़की जो कि खुद भी एक प्रिंसेस थी। ग्वैन उससे शादी कर लेता है और अब वो साथ रहते हैं। लेकिन साथ ही साथ हमें ये भी दिखाया जाता है कि ग्वैन के पास जो कपड़ा था वो हमेशा उसकी बॉडी के साथ बंधा रहता था, यानी ग्वैन जानता था उसे सोल से इस जगह से खतरा है, लेकिन वो फिर भी यहाँ पर रहना चूज करता है। अब टाइम गुजरता जाता है, ग्वैन का बेटा उसके पास ही होता है जो कि अब टीन एज में आ चुका होता है और वो भी एक सोल्जर बन जाता है। वो काफी जंगें लड़ता है, यानी वॉर्स में पार्टिसिपेट करता है और इसी तरह एक वॉर में मारा जाता है। अब यहाँ से ग्वैन सीधा अपनी स्टेट वापस जाता है जहाँ पर वो राजा बना था। वहाँ के लोग उसका वेलकम करते हैं और उन्हीं लोगों में छुपी हुई एसल भी उसे दिखाई देती है, लेकिन वो दोनों एक दूसरे से बात नहीं करते। इसके बाद ग्वैन वापस उसी सोल उसी प्रिंसेस के पास चला जाता है और यहाँ पर अब इनकी बेटी होती है और यहाँ पर ग्वैन की बेटी भी अब बड़ी हो चुकी होती है। लेकिन इस मूवी का सैड पार्ट ये होता है, यानी इसकी एंडिंग इस तरह से होती है कि ग्वैन के कैसल पर बहुत बुरे लोग कब्जा कर लेते हैं, उसकी वाइफ और बेटी उसे छोड़कर चले जाते हैं। एसल भी उसके पास नहीं थी और उसका बेटा भी जा चुका था। यहाँ पे वो दुश्मनों के कब्जे में बिल्कुल अकेला रह जाता है। तो अब यहाँ पर गवैन अपनी बॉडी से वो कपड़ा अलहदा कर लेता है और इसी के साथ उसका सर कट कर जमीन पे गिर जाता है। और यहाँ पर अचानक से सीन चेंज होता है। ये सब गवैन के विजन्स थे। वो अभी भी ग्रीन चैपल में Green Knight के सामने सर झुकाए हुए बेंड हुए हुए बैठा हुआ था। अब Green Knight जब उसे मारने ही वाला होता है तो ग्वैन को पता था कि उसके पास वो कपड़ा है और वो मर नहीं सकता, तो वो Green Knight से कहता है कि रुको, मैंने डिसाइड कर लिया है कि मैं अब मर जाऊंगा, अपनी जान दे दूंगा। तो ये सुन के Green Knight बहुत हैरान होता है और उसके पास आकर कहता है, ग्वैन तुम बहुत ब्रेव हो, मैं तुम्हें एक ब्रेव नाइट का नाम देता हूँ, तुम वाकई बहुत अच्छे सोल्जर हो। तो ये मूवी यहीं पर खत्म होती है, लेकिन मूवी की एंडिंग सीन में हम एक बच्ची को देखते हैं जो कि वही क्राउन पहन रही होती है जो ग्वैन ने अपने विजन्स में अपने सर पर पहना हुआ देखा था। और इसी के साथ इस मूवी का फाइनली यहाँ पर एंड हो जाता है।